कि वेल्कम बाइक और चैनल भी स्वित क्लसेज दोस्तों आज की खास वीडियो में वता दो कि बहुत सारे टॉपिक को एक साथ हम लोग प्रैक्टिस करने जा रहे हैं जिसमें टेंस वाइस नेरेशन्स सिंटेक्स और आर्टिकल से समंतित जो भी क्वेशन्स एक्जाम में उन्स यहां थे कि फिर पूजिशन भी करेंगे शाथ में दोस्तों तो सारे परकार की क्वेशन्स को एक साथ हम लोग करने वाले हैं तो वीडियो पे अंतक बने रहें वीडियो को लाश्ट तक देखें बहुत ही मैजा आएगा खुद की वह जांच कर सकते हो कितनी तयारी आपकी होई है इस इसके अलावाँ आप किसी भी परकार की यहां की तयारी करते हो या कोई भी बिहार बोड ja और भी बूर्ट हो या कोई कॉपरीरीशन की चाहित्व हो आप इस बीडियो के से आपने एकजाम की तयारी बहतर कर सकते हैं इसमें कोई शक नहीं है तो चलिए वीडियो को हम लोग पर करते हैं कि आखिकर इस वीडियो में क्या entonces है क्या ख्यास बात है इससीजिसकों लोग देखेंगे चलिए start करते हैं किया right, क्या wrong पहला question अब क्या है तो पहला question क्या है और यह दोस्तों में एक बात और बताऊंगा कि अभी तक आपने इस चैनल पर इस चैनल के वीडियो को इस वीडियो को शेयर नहीं किया है तो दोस्तों के पास शेयर करें हरे गुडियो को शेयर करें टाकि एक साथ सभी लों कॉम्पोडिशन तोर पर तियारी कर पाएं यहां पर ठीक है न दोस्तों इतना तो आप लोग कढ़ी सकते हो यहां तक कि एक एक लाइक सब लोग करें शेयर करें और चैनल पर नहीं है तो सब्सक्राइब को बेल आइकन को प्रेश कर दें ताकि जो भी नोट्रिफिकेशन है आपको बिल्कुल चाइम पर मिलें फर्स्ट क्वेसन देखते हैं चलिए दोस्तों इसका क्या होगा गेस करने करें इसका राइट एंसर क्या होगा आपके सामने क्वेशन दिख रहा है मैं तो सिंपल सी भासन में ऐसे ऐसे ट्रिक पिताने वाला हूँ कि आप ठ्रिक कोई भी फोलो कर लेते हो तो आप कई सरे एक्जाम को क्रेक कर चकते हैं निकाल सकते हो इसमें कोई शक नहीं है जहां कहीं आपको उकलग दिखाई दे क्या दिखाई दे ओक्लॉक दिखाई दे जहां कहीं आपको एम दिखाई दे यह पी एम दिखाई दे तो मेरे दोस्त कि सारे कि सारे सटें टाइम होता है निशित समय होता है और इस निशित समय के लिए हम किसका प्रयों करते हैं एक का प्रयों करते हैं इसमें को राइट एंसर समझ में आ गया होगा चलिए नेक्स्ट कोशन तरह बढ़ते हैं अब आपके सामने क्विस्ट क्वेशन आएंगे आपको फट फट उसका एंसर बताना है ठीक ना जीतना हुशर के प्रयास की जिएगा चलिए बढ़ते हैं अगले कोशन के तरफ क्वेशन आपक इसका ओप्सन देखते हैं कि इसका क्या होने वाला है इस चार आपके सामने हैं दोस्तों बताएए इसका राइट एंसर क्या होगा ठीक है बहुत लोग अच्छे कॉमेंट कर रहे हैं बहुत लोग अच्छे जा रहे हैं बताएए इसका राइट एंसर क्या होगा इसका कि ओनिस्ट मेन या बोई तो इसको ओनिस्ट हम लोग पढ़ते हैं तो मैंने आप लोगों शिखाया होगा कि जब उचारण और उसका साउंड फॉस्ट साउंड अगर और आता है तो उसमें एन का प्रियोग किया जाता है इसका राइट एंसर समझ में आ गया होगा इसमें सब्सक्राइब बढ़ते हैं कि देखिए नेक्स्ट कोशन हैं बहुत अच्छा क्वेशन बहुत प्यारा क्वेश्टन है यू कैंडू दो वोग इफ यू हैव डैस पेसंस तो बताएए दोस्तों क्या लग सकता है बुलिए चली स्क्राइब के आपके उपर मैं छोड़ता हूं कोमेंट बॉक्स मुझे को में बताए इसका राइट एंसर क्या होगा नेक्स को अंदर बढ़ते हैं आपका भी तो होना होना सब्सक्राइब दोस्तों अगर यस कोशन के जवाब नहीं दिया तो समझे आपको ते नहीं आती है चलिए ओपसंगो देखते हैं इस में खास ऑप्षन किया है उसको हम लोग देखते हैं चलिए आपके सामने यह ओस्टन है चलिए फड़ाफ पर्च आप लोग कॉमेंट कीजिए इसका राइट एंसर चैट बॉक्स कर शक्ते हैं यह कॉमेंट बख्स में कर सकते हैं चैट में कर सकते हैं comment box में किजिए as wish जैसी आपकी मरजी हो चलिए इसका right answer मैं बढ़ना चाहूंगा इसका right answer जाएगा with ठीके ना most of us हम में से अधिक से अधिक लोग जो है इत वीद आश्पून चम्मस से खाते हैं और इसका यह क्वेशन दोस्तों में बता दूँ आप लोगा टेंस हैं और टेंस आप लोग आज से नहीं भच्पन से पढ़ते आ रहे हैं काफी लंबे समय से पढ़ते आ रहे हैं मुझे उमीद इसका right answer आप जरूर दीजिएगा जल्दी कॉमेंट करो मेरे दोस्तों क्या जल्दी इसका comment यह चैट से में बता है इसका right answer क्या होगा चलिए फटाफट किसे बहुत अच्छे अंसर बता रहा हैं ठीक है तो मैं बता दूँ कि इसका right answer हो जाएक क्या हो जाएगा क्योंकि जहां भी एस्टड़े दिखाई दहीं बीते हुए समय को दर्साइब और साहां बीते बहुत अच्छी स्वीरिया स्पावर्वल्जाब एच्छाएची ने समय यूस रीधल स्टेयार से से आप संसार में बदला उला सकते हो संसार को बदल सकते हो एजुकेशन को फोलो करो ग्रहन करो तपश्या करो एजुकेशन इस मॉस्ट एंड मॉस्ट इंपोर्टेंट फॉर यो फीट्स इसलिए आगे मैं बढ़ता हूं फिर से क्वेशन आपको सामने आ सीज टॉलर देन यू डैस शिक्स इंच वह तुमसे छे इंच क्या है चोटी यह चोटा है ठीक न इसका ऑप्शन भी देखते हैं ऑप्शन क्या है सामने आपके सामने ऑप्शन भी फ्लेक्स हो गया है से लिए फट फट इसका एंसर बताने का प्यास करें पांस सेकंड का आपके पास राइट एंसर कॉमेंट करें चलिए मैं ही बता देता हूं इसका राइट एंसर हो जाएगा बाई हो जाएगा जहां भी आपको इस परकार से 6 इंचेज दिखाई दे तो कोई भी चीज़ को मेजरमेंट हम लोग करने के लिए याद रखिएगा चलते हैं अगले प्रइक तरफ को शली एक सांद दो दो क्वेशन आगे आपके सामने देखते हैं इसका राइट एंसर क्या होगा दस संड डैस ब्राइटवी तो बताना है संड्र इंवर्ड सं क्या है आप जानते हो तो शर्म जो है ब्राइट ली मतलब होता है चम मनें समझ सकते हैं चम्प ठीके ना दो बुएज डैस काइट्स आर नॉट और फ्रेंड देखिएगा ध्यान से क्विस्टन बहुत ही टफ कोशन में बता दो आपको कई बार कॉमपडीशन एकजाम में कोई राइस किया गया है और इसके अलावा कई जगह आपको यह कोशन देखने को मिल जाएगा इसम आप मुझे बता हो इसका राइट एंसर क्या होगा चलिए जल्द से बताने का प्रयास कीजिए मैं बता देता हूं इसका राइट एंसर हो जाएगा फ्लाइंग बहुत लोग सोच रहे हों कि फ्लाइंग क्यों होगा कैसे होगा ठीक है अगर यह कॉंसिप्ट आपको नहीं आता है तो कॉमेंट बख्स मुझे कॉमेंट करें बताएं किसका क्या कॉंसेप्ट है और जो बच्चे जो दोस्त जो कंडिडेट स्टुडेंट कोमेंट करके क्वेस्टन पूछते हैं कॉमेंट बख्स में अगले वीडियो में उनका मैं नाम जरूर मेंशन करूंगा जरू कि डॉड डॉट कीप आओ प्रॉमिसेज बहुत अच्छे क्वेस्टन है मैंने आप लोगों पढ़ाया भी है कई बार कई बताया भी है कि जहां कहीं एक सांथ सुड और मस्ट दिखाई दें तो किसका प्रयों किजिएगा कोई सक नहीं आपको मस्ट का प्रयों कर दिजिए इसमें नो डॉट इसका राइट हैंसर हो जाएगा चलते हैं आगे बढ़ते हैं अ कि यह वह दोस्तों उसका एंसर देख सकते हो जो एक साथ चार को चुशन जो सेकेंड कुशन पुशन पुशा था ना उसी का राइट एंसर हैं चलिए लव यूर लाइफ लव यूर लाइफ लव यूर लाइफ लव यूर गोल एचिवेंट्स एंड एमबिशन्स चलिए बहुत अच्छी एक स्टेटमेंट थी लेकिन मैं समय को ध्यान रखते हुए आगे बढ़ता हूं आपके सामने दोस्ते एक क्वेशन प्रस्तुत हुआ है प्रेजेंट हुआ है निव और डैस लाइफ लाइफ सीटी तो बताए इसका राइट एंसर क्या होगा कॉमेंट कीजिए जल से मुझे बताने का प्रयास की ज़िए इसका राइट एंसर क्या हूं बहुत बहुत लोग अच्छे एंसर दे रहा हैं इसका जबाब बहुत लोगा ठीक जा रहा है बहुत लोग और कोशिस तो करें पहले तो मैं बता दों किसका राइट एंसर हो जाएगा एए हो जाएगा कोई शक नहीं है अगले कोशन के तरह बढ़ते हैं हम लोग ठीक हो ना अगला कोशन आप तो देख रहा हैं चलिए इसका उप्सन भी आपके सामने फ्लेस हो चुका है तो दोस्तों बैदाने का प्रयास करें इसका राइट एंसर क्या होगा चलिए डूइट फास्ट जल करें बहुत अच्छे बहुत लोग अच्छे जवाब दे रहे हैं बहुत लोग अच्छे कर रहे हैं उसमें कोई श्रक नहीं है आप आगे बढ़ता हूं चलिए इसको सब्सक्राइब अच्छी सब्सक्राइब होगे मुझे उमीद है आई होब मुझे बिल्कुल मीद है सब्सक्राइब सब्सक्राइब लोग दो न last question सब्सक्राइब है कि इसकíst सब्सक्राइब कीजिएगा और उसके अलब मैंने बताया कि जहां भी और आका इसे और आप लोग पढ़वे किया होंगे लोग इसका प्रणूंसियेशन होता है उच्छान आता है तो आप एंड़ किसमें कोई शक नहीं है इस कॉंसेप को याद होगा आगे दरह में बढ़ता हूं बहुत प्रणूंसियेशन होगा ठीक है यहां पर उसके बारे में बताया जा रहा है कि यह एक बहुत थी फंखार अनिमल होता है चलिए अगले को बढ़ते हैं कि अगला क्वेशन में क्या एंसर है और क्या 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 बढ़ता है ठीक है तो आप जानते हुए कि लिखा है तो वन कै इसमें कोई सकने छीए ठीक के बाठते हैं वहलत तो बहुत ही प्यार अंदिया चृशन किया ऍयक्का यह कॉ Venus यूज यूज तो क्या मुंद रहा है यह यू रहा셔야 यानि नहीं आप सहीं समझ रहे हो सहीं जा रहे हो आए जा रहे हो आए कि त्रह इस जा चान happy के Researchers क्या क्या है इस मेरे दौस्त बताओ इनवर्सिटी कैसे लिखोगे ऐसे लिखोगे पहला वर्ड क्या यह आ रहा है तो कख़़स से लेकर यह लोग के भी समय कंसेप्ट मैंने बताया था तरहाइट एंसर क्या हो जाएगा इसमें कोई सक नहीं अब से जा रहे हो ठीक है आगी कि मैं तरह बढ़ता हूं अगले कोशन के तरह अगले कोशन चलिए दोस्तों इसका चार ओप्षन आपके सामने दिख रहा है इसे बढ़कर एक क्वेशन आपके सामने मिलने वाला है तो आप पच्छी तरह जानते हो इसका अपने नहीं बताया तो क्या बताया दोस्त सलिए इसका राइट अप्षन चीज़ कीज़ेगा नहीं क्योंकि मारवल एक मैट्रियल लाउन है और जब मैट्रियल लाउन होती है तो यहां पका कीज़ेगा नहीं दिसका ओप्षन चीज़ कीज़ेगा कई सक नहीं आगे बढ़ता हैं यह क्वेशन तो आप लोग कई बढ़ देखें हैं बहुत सारे बच्छे कहते हैं सर इसमें लगा दिया है क्यों क्योंकि यह भॉवल है भॉवल जहां रहता है तो एंग अप्ड़िव होता है इसा कंसेप्ट गलत है दोस्तों इसका फॉस्ट लेटर जो है इसका पॉड़न सेशन कीज़े इसका साउंड देखिए तो लिखाएगा यूरोपी यह कैसे लिखाएगा य यूरोपी यहन पहला अक्षर क्या है करहां से लेकर लोग भी स्मय आता है तो मैंने आपको कई बर बता हैं कि उस टाइम एक अप्रयों होगा इसमें कोई सक्षंदे नहीं है बढ़ते हैं नेक्स्ट कोशन के तरफ नेक्स्ट कोशन क्या कहता है इस चीज़ कितरफ फोकस कर होता है समझते हैं आगे बढ़ते हैं कि वैसं कह रहा है लेटस कि लेटस पलेडाइसी तो अब देख लेटस प्लेडाइसक तने सब्सक्राइब्स वह घ्याइं और फूर नहीं होता है कि नहीं होता है इसका राइट एंसर क्या हो जाएगा दोस्तों इस राइट एंसर नान फो जाएगा अगले कुशने द्रह बढ़ते हैं बहुत अच्छे से ध्यान से बढ़ते हैं चीके जैसे की आप देख पा रहे हैं आपको तो एक क्वेस्टन का एंसर मुझे नहीं बताना है यह फिर भी थोड़ा से आप लोगों बता दों कि यहां पर इन्वर्सिटी कैसे लिखोगे यू निवर्सिटी आप समाज़के इसका राइट एंसर क्या होगा कोमेंट बक्स मुझे बताने का प्रयास करें आगे मैं मैं बढ़ता हूं कि आई गोच मुझा मदुराई बाइडाइस वगई वगई क्या एक्सप्रेस है ट्रेंड का नाम है तो ट्रेंड का नाम जहां भी रहते हूं आप किसका प्रयों करते हैं इसमें कोई शंदे नहीं है आपका राइट एंसर क्या होना से आप अच्छी तरह चाहूंगा कि अगला जो बहुती कास क्या क्यों है तो चलिए दखते हैं क्या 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 सक्वेस्टन हैं ठीक है देखिए इस इसके संद करता हूँ को बहुत लोगा राओंग एंसर दिनिगी इसके साथ मुझे मुझे उमीद है लेकिन आप मुझे विस्वास का ब्राइट करने का प्रयास करोगे पहले बात ही होगा ना दूसरा बात ही हो जाएका है आपने सही आगे बढ़ता हूँ दोस्तों मैं बता दो कि इस परकार मैंने वीडियो इस तरह से बनाने में थी तो एक प्री में आपको कोई पैसे करने ही जाते हैं दोस्तों शेयर करने से लाइक करने से मोडिवेशन मिलता है और इसी परकार और अधिक वीडियो आप लोग देखना चाहते हैं तो इतना तो कढ़ी सकते हो मुझे पुरी तरह से विश्वास से आप लोग चलिए आगे मैं बढ़ता हूं कि अगले कोई बताएगा यह क्या चीज़ है यह किस पार्ट सब्सक्राइब लिया गया इस इस गड़ा देता है पहले यह बताएगे कहां से क्वेशन रेजिया गया तो मैं बता दूं आप लोग को आर बिंग इंक्रिज तो जहां भी आपको इस आर एम के बाद बिंग लगा हो और काहाै तो कहना सर जी ये तो वाइस है और वाइस की सबसा था ओं पैसी अवाइस है और पैसी भा रास कों सेट 인श क्या है यह तो पर जंट s क्व 만च पह्ति पशले ही शी मचैंस ही न लिगए तक आप पर्लंट सा इसका गाएपर बता होगा चलिए फटाफोट इसका कॉमेंट करके एंसर बताने के प्रयास करें कि इसका एक्टी वोईस क्या होगा चलिए मुझे उमीदेगा प्लूश ही बताओंगे यह आम स्योर चलिए तो मैं ही आपको बता देता हूं पहली बात यह तो होगा नहीं किसमें नाट का प्रयोग नहीं हुआ दूसरी बात यह तो फ्यूचर टेंस सही तो होगा नहीं और चौती बात इसका खैन कुट मेंक अप्रियोग हुआ ही नहीं है देखिए दोस्तों एक्षाम में अक्सर क्या करना दो ओप्षन ऐसा मिलेगा जो स्योर आपको भी दिखाई देगा कि यह गलत है तो है लेकिन दो ऑप्षन ऐसे भी दिखाई देंगे इसमें लगए कि दोनों के दोनों सही है तो वहां पर आप कॉंसेप्ट एंट्रिक एंट का यूज कीजिए गए इसका राइट अंसर क्या होगा मैंने तीन-तीन ओप्षन को काट दिया तो आप लोगो बिल्कु समझ में आ रही है कि इसका राइट अंसर क्या होगा चलि आगे बढ़ते हैं समंझ में आ गया होगा कि सलिए जो देश रवोग आपको बताना इसका राइट एंसर क्या होगा चीक है आपके पास सब्सक्राइब तब भी वना सकते हैं सलिए मैं ऐसे से ट्रिक बता रहा हूं कॉंसिप बता रहा हूं पहली बात जो आप कैन कूड सूड में माइट दिखते हैं न इस सारे के सारे म और मोडल वर्प्स के बाद यह मोडल वर्प्स के बाद डायरेक्ट भीथिरी का प्रियोग नहीं होता है इस कॉंसेट को दिमांग में लॉक कर लेना आपको याद कर लेना है मोडल वर्प के बाद भीथिरी का प्रियोग होता ही नहीं है तो मेरे भाई तुम ध्यान दे पह कि दोनों में बता है यह option को राइट होगा सभी बात है कि यह भी option राइट अंसर क्या हो जाएगा आपका option यह हो जाएगा इसमें कोई सक नहीं है concept entry को सिखिए और याद रखिए इक्छा हो सकते लिखिए इसको चलिए आगे मैं बढ़ता हूं बहुत ही बेहतर कोशन है मैंने पहर नहीं परें बढ़ यह बता उटने के भात हो इंच चीज का प्रेव हो तो पहले वाले question आप अब आप जानते हो मेंने फीड साब्याटा दो यह हो थैजर से से ना अटाने का प्रेंस कर घ्रिए प्यारे विद्यार्ठी अं सिंसा आग सिव कर लो चलिए आगे में best कोई बात नहीं है समझ सकते हैं यह क्वेशन फिर से रिपीट हुआ है पिछले फॉस्ट सेकेंड कोशन हो देखे थे वीडियास कीप और प्रॉमिसेस मैंने आपको बताया था कि जहां भी दोनों दिखाई दे तो समझे कि इसके डाइरेक्ट मॉस्ट का प्रियोग होगा ठीक लिखो कि सर मॉस्ट एंड सुड में क्या अंतर है वोट इस दिफ्रेंट बीट्विन मॉस्ट एंड सुड एकॉर्डिंग तू यूजिज यह एकॉर्डिंग रेनिधीं वॉट्टेवर्य वांट वांट वांच वांक्स्ट यूज चैना क्स आम हीयर टूल यह चली आगे ब बता दूं कि जो बच्चे जो दोस्त जो विद्धार थी से उसको पुछते हैं तो अगले वीडियो में उनका नाम में जरूर किया जाएगा मैं हर एक का कॉमेंट पढ़ता हूं कॉमेंट कीजिए कॉमेंट वक्स में किजिए और ध्यां रहे हैं कि आप चैट वाक्स में भ चैट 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 तो मैं आपको बता दो इसका राइट एंसर क्या होगा दोस्तों डाइविलीटी टू वोक वैल गुट्स वे गुट्स गोईंग नेक्स्ट को समझने में प्रॉब्लम हो रही होगी लेकिन कोई बात में इसमें और बहत्रतिक बताऊंगा चलिए सुझ दो कॉरेक्ट मीनिंग फिट्स तो इसका अर्थ होता है ग्रेट एक्शन इसा बयाद करना पड़ेगा इसमें कोई सौक नहीं है ठीके न लिजे आपके लिए खास क्वेशन आगया सुगन्या जो है इस टाइपिंग तो आपको मैंने बताया था कि जहां भी इस आर एम और भी फोर दिखाई दे त तो आप कहना कौन सर्टेंस है चलिए कॉमेंट बॉक्स में जलते कॉमेंट करें बताएं मज़े लिए वीडियो के साथ निंजुए करें तो आपने सही सोचा और आप सही जा रहे हो मैं इसकी ग्रेंटी दे सकता हूं इसका राइट एंसर क्या हो जाएगा आपने अगर इस बहुत ही जबरदस्त कोशन है दोस्तों आपको सिर्फ यह बताना है कि कौन सा टेंस है वाज वॉर्ण दिया है तो आपको समझ में रहे हो तो पास्ट की बात कर रहा है तो पास्ट कहां लिखा हूँ है दोस्तों आप देख रहे हो कि फॉस्ट ऑप्शन में पास्ट लिखा सिंपल पास्टें तो राइट एंसर यह होगा जार इसमें कोई सब नहीं इसलिए आगे बढ़ते हैं वाव क्या क्या क्वेस्टन है कि मैं तो ज्यादा कुछ बताऊंगा नहीं बस आपको जिक चीज़ याद रखना जहां भी है और है के बाद बृटीरी दिखाई दे तो आप सिधी से कहने है कौन से तेंस है dressed来 इसका राइट एंसर देते हैं मैं देखता हूं बहुत लोगों ने ध्यान था हो हो इसका राइट अंसर क्या दोस्तों इसका राइट अंसर हो जाए इसमें कोई शोक नहीं है आपका पर्जेंट पॉफेक्टेंसी हो जाएगा चलिए और भी क्वेस्टों एक भागे नहीं घबराये नहीं एक्जाम है तो त्या के चैनल के साथ जूरे रहे और अपने दोस्तों के सहर कीज़िए आप तो सीख रहे हो ना कंसेप्स ट्रेक बिसम जिसागे साथ तो आपका दोस्त भी सिखें आपका प्रोशीव जिक हैं और पूरे इंडिया फाला दो इस वीडियो पूरे लोग देखें पूरे भीहार में फिला दो पूरे फिला दो जो भी इंग्लिस के लवर है ना मैं उनको सीगाऊंगा इंग्लिस में ट्रेंड करूंगा कोई शक नहीं चलिए बढ़ता हूं अगले कोशन के तरफ से लिए आपके सामने चार ओप्षन तो फ्लेस हो गया है आई सल विजिट दो फेर चमारो तो आप ऐसे भी देखते हो यार बहुत सिंपल से कोशन है इसमें कोई बताने वाला नहीं है ठीक ना तो जहां भी सैल और विल के बाद विल के बाद भीवन दिखाई दे तो आप जा इंडाफने टेंस इसमें कोई शक नहीं है सही जा रहे हो चलिए और भी क्वेशन आपके सामने जो फ्लेस हो रहे हैं देखिए असो का यहां पर स्पिलिंग मिस्टिक तो धन ध्यान रखिए अगर ठीके ना आप समझ रहे हैं तो आपको टेंस पर करना भी मैंने बताया था जहां भी वाजवर दिखाहिए दे दोस्तों वाजवर दिखाहिए दे तो आप जानते हो ना किसके पास जाओगे इसमें कोई डाउट नहीं कुई शक नहीं वाउ घ्रिक स्टेटमेंट हैं और यागत क्वेशन थोड़ा सा समझते हैं जिन्दगी में साहे हर गलती कर लेना पॉजेटी में बात करो और नेगेटी मत सोचना जिन्दगी में चाहे हर गलती कर लेना पर कभी भी एक छोटा लक्ष चुनने की गलती मत करना लक्ष हमेसा बड़ा देखो और बड़ा करने की सोचो और आगे वरते जाओ इसमें कोई शक नहीं है आप करोगे लाइक करो शेयर करो और अभी भी इस चैनल पर नए हो तो इसी परकार के वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब भी कर लो चलेते हैं वाओ एक और भी क्वेस्टन अभी घावराना नहीं है इसलिए मैं आपको थोड़ा से कंसे बता दूं कि जहां भी भी वन या भी फाइब जैसे होता है टीच टीचेस प्ले प्लेज गो गोज तो आपको जहां भी भी वन भी फाइब दिखाई दोस्त तो कहना कि सिंपल पर जेंट इंडाफने टेंस तो आपने शही सुना तो आपने से सुना तो इसका एंसर भी क्या दोगे तो सही एंसर दोगे इसमें कोई शक नहीं है चली आगे बढ़ता हूं अगले को संगदर बढ़ता हूं अगला क्वेस्टन क्या है वाओ यह तो मजाग हो रहा यार पहले अपसर नहीं आ जा रहा है उसके बाद रहे घजब मेरे दोस्त मैंने अभी आपनों से बताया था जहां भी जारें के बाद भीपोर दिखाई दे तो कॉंसर्टेंस से कॉमेंट बॉक्स में बताए मैं तो नहीं बताने वाला हूं ठीक ना कि पहले ही बता दी जा था जहां अब इस आरेंइन प्लस भी पूर दिखाई दे इसे क्या बोलोगे लोगे सबाने मन में तो आई रहा है क्या बोलागे ऊर जेंड कॉंटीनिम्प अब्सों में कोई सोख नहीं है कि अअप पूछ रहा है कि कोरेक्ट इस्पूलिंग पूछ रहा इसका इसका इस्का स्वलाइब क्या है तो पहली बात होगा नहीं होगा नहीं इसका राइड़ शुien अच्राइब ट्वीशन तो यह तो होगा नहीं यह होगा नहीं तो इसका राइट अंसरो जाए कि दी चलिए बहुत अच्छा आप कर रहे हो अगले कोशन के तरह पूछ रहा एक फ्रेज है तो सुस्ट दो कोरेक्ट मीनिंग आप फ्रेज इन टाइम ठीक है तो आपको इसका सही एंसर बताना और जा बताना इंट आहिए न था तो भ़ो इन टाइम का मतलब असमय समस्क्राइब तो के लिए था रहा है लिट कर रहा ह Спढ़तों हमें से लेट बयत और कि नहीं नौट लेट का मतलब होता है इं टाइम यह इं टाइम का मतलब होता है नौट लेट मैं शमय पर हूं ओखी गुट चलिए इस क्वेशन का आप पहले भी किया था लोग याद है एक कोशन रिपीट हुआ रिपीट हुआ तो आपका राइट एंसर बताने का फर्स बनता है फिर पर मैं ही बता जाता हूं तो इस इस क्वेशन का एंसर भी आप लोगों दीजिए इसका राइट एंसर क्या होगा अधिक से अधिक वीडियो को सेर कर अपने दोस्तों के पास शेयर करके दोस्तों आइड यूर है इस चैनल को ग्रोथ करने के लिए आपको अधिक सदिक थोड़ा सा कॉपेट करें ताकि इसी पर कर वीडियो में लाइब और फेस टू फेस आपको पढ़ा पाऊं ठीक ना फिर भी आम लोग लाइब कर रहे हैं लेकिन प्रीमियर लाइब है यह फेस टू फेस लाइब हम लोग बहुत जलदा हैं इस इसको ल सकते हम कि आपका बहुत अच्य त्यारी कर रहे होंगे और गौड घवलेस रहेगा मेरी दुबा रहेगी कि आप लोग बहुत-बहुत बहुत बहुत अच्छे करें अपने एक्जाम में ठीक है चलते हैं दोस्तों तब तक के लिए जैहिंद जैभारत मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में हंस्तर यह मुस्क्राते रही है और इस सब्सक्राइब करते रही है ठीक है